आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व वित्त और गृहमंत्री पी चिदम्बरम को सीबीआई ने किया गिरफ्तार, आज कोर्ट में किया जाएगा पेश। बैतूल जिले में सामूहिक दुष्कर्म और लूट के चार दोषियों को सुनाई गई उम्रकैद की सजा, दोस्त के साथ घूमने आई छात्रा से किया था दुष्कर्म। भारतीय महिला हॉकी टीम ने अपना शानदार प्रदर्शन रखा जारी, टोक्यो में मेजबान जापान को हराकर ओलंपिक टेस्ट प्रतियोगिता का खिताब जीता। और मध्यप्रदेश में एक बार फिर सक्रिय हुआ मॉनसून, कई स्थानों पर हो रही झमाझम बारिश, कई जिलों में मूसलाधार बारिश की चेतावनी जारी। अब समाचार विस्तार से। यूपीए सरकार के समय वित्त और गृह मंत्री जैसे पदों पर रहे कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम को केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई ने कल गिरफ्तार कर लिया। लगभग 27 घंटे से भूमिगत हुए चिदम्बरम ने कांग्रेस कार्यालय में पहुंचकर प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया था और उसके बाद उन्होंने सीधे अपने नई दिल्ली स्थित जोरबाग स्थित निवास पहुंचकर गेट बंद कर लिया। उन्हें गिरफ्तार करने के लिए सीबीआई अफसरों को दीवार फांदकर निवास में घुसना पड़ा। सीबीआई के साथ प्रवर्तन निदेशालय की टीम भी वहाँ पहुँची थी। आज उन्हें कोर्ट में पेश किया जाएगा। चिदम्बरम पर गिरफ्तारी की तलवार उसी दिन लटक गई थी जब दिल्ली हाईकोर्ट ने अग्रिम जमानत याचिका को यह कहते हुए ठुकरा दिया था कि वो आईएनएक्स मीडिया मामले में मुख्य आरोपी हैं। कल जब सुप्रीम कोर्ट में उनकी जमानत याचिका पर त्वरित सुनवाई की मांग की गई, उस वक्त उनकी याचिका में कुछ कमी मिलने पर सुनवाई का दिन शुक्रवार तय कर दिया गया। इस बीच सीबीआई ने उनको अरेस्ट करने की पूरी तैयारी कर रखी थी। भारत और जाम्बिया ने रक्षा, खनिज संपदा और भूगर्भशास्त्र सहित छह क्षेत्रों में सहयोग के समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं। जाम्बिया के राष्ट्रपति एडगर लुंगू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बीच कल दिल्ली में शिष्टमंडल स्तर की वार्ता के बाद इन समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए। केंद्रीय गृह सचिव राजीव गौबा नए कैबिनेट सचिव होंगे। वे तीस अगस्त को कार्यभार संभालेंगे और पीके सिन्हा का स्थान लेंगे। गौबा उन्नीस सौ बयासी बैच के झारखंड कैडर के भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी हैं। पूर्व मुख्यमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता बाबूलाल गौर का अंतिम संस्कार कल भोपाल के सुभाष नगर विश्राम घाट पर पूरे राजकीय सम्मान के साथ किया गया। श्री गौर अगस्त 2004 से नवंबर 2005 के बीच प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। श्री गौर के निधन पर राज्य में तीन दिन का राजकीय शोक और आधे दिन का अवकाश घोषित किया गया। उनके निधन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, प्रदेश के राज्यपाल लालजी टंडन और मुख्यमंत्री कमलनाथ सहित कई नेताओं ने श्रद्धांजलि अर्पित की है। वहीं आज से प्रदेश में कई स्थानों पर श्री गौर के लिए श्रद्धांजलि सभा आयोजित की जाएगी। बैतूल जिले की मुलताई एडीजी कोर्ट ने सामूहिक दुष्कर्म और लूट के मामले पर दोषियों को उम्रकैद की सजा सुनाई। दो साल पुराने मामले में आरोपियों पर पच्चीस पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया गया है। 27 सितंबर 2017 को महाराष्ट्र की नर्सिंग की छात्रा अपने दोस्त के साथ बैतूल के आमला थाना क्षेत्र के हसलपुर गाँव की रामटेकड़ी पहाड़ी पर घूमने आई थी। तभी राकेश बेले, सागर बेले, लवकुश और तरुण ने दुष्कर्म किया और इसका वीडियो भी बनाया।
इस मामले में डीएनए टेस्ट रिपोर्ट सहित अन्य साक्ष्यों और पीड़िता के बयान के आधार पर एडीजी कोर्ट ने चारों को दोषी पाकर आजीवन कारावास की सजा सुनाई। मुस्लिम महिला विवाह पर अधिकारों का संरक्षण अधिनियम 2019 लागू होने के बाद मध्यप्रदेश में तीन तलाक का मामला सामने आया है। बड़वानी के सेंधवा निवासी को इंदौर निवासी पति ने तलाक दे दिया। पीड़िता कल न्याय की गुहार लगाने जिले के सेंधवा शहर थाने पहुँची। उसकी शिकायत पर पुलिस ने घरेलू हिंसा और मुस्लिम महिला विवाह निरपेक्ष अधिनियम की धारा चार के तहत प्राथमिकी दर्ज कर ली। पीड़िता ने बताया कि उसके पति से उसका निकाह 2017 में हुआ था। जब उनकी बेटी हुई तो परिजनों ने उसके साथ हिंसा की और अब तीन तलाक दे दिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के वाराणसी लोकसभा से निर्वाचन की वैधता को चुनौती देने वाली याचिका पर इलाहाबाद हाईकोर्ट में कल सुनवाई हुई। इस मामले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से जवाब दाखिल किया गया। पीएम मोदी की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता सत्येंद्र जैन और के आर सिंह ने बहस के दौरान कोर्ट को बताया कि तेज बहादुर वाराणसी लोकसभा क्षेत्र के वोटर नहीं हैं और तेज बहादुर यादव का नामांकन खारिज हो गया था, इसलिए वो वैध उम्मीदवार नहीं हैं। मामले में चार सितंबर को अगली सुनवाई होगी। गौरतलब है कि ये याचिका तेज बहादुर यादव ने ही लगाई है। ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा AIR news app पर भी समाचार सुन सकते हैं। विमानन और जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा से कल एसीएफबीडी समूह के संस्थापक आबिद फारूक ने चर्चा की। इस दौरान मंत्री श्री शर्मा ने कहा कि जल्द ही भोपाल से बाकी शहरों के लिए और दुबई के लिए सीधी फ्लाइट सेवा शुरू करने के प्रयास किए जाएँगे। श्री शर्मा ने कहा कि प्रदेश में कमलनाथ सरकार आने के बाद से देश के विभिन्न शहरों से भोपाल को एयर कनेक्टिविटी के माध्यम से जोड़ा गया है। इस दौरान air connectivity for Bhopal development समूह के संस्थापक आबिद फारूक ने घरेलू उड़ानों में वृद्धि के साथ अंतर्राष्ट्रीय उड़ान जल्द शुरू किए जाने को लेकर सभी आवश्यक पहलुओं पर विस्तृत जानकारी दी। भारतीय महिला हॉकी टीम ने अपना शानदार प्रदर्शन जारी रखते हुए कल टोक्यो में मेजबान जापान को एक संघर्षपूर्ण मैच में दो एक से हराकर ओलंपिक टेस्ट प्रतियोगिता का खिताब जीत लिया। वहीं स्विट्जरलैंड के बासेल में दो बार की रजत पदक विजेता पीवी सिंधु बीडब्ल्यूएफ विश्व चैंपियनशिप के प्री क्वार्टर फाइनल में पहुँच गई हैं। क्रिकेट में भारत आज अपने शुरुआती विश्व टेस्ट चैंपियनशिप मैच में वेस्टइंडीज से खेलेगा। ये मैच आज भारतीय समयानुसार शाम सात बजे से एंटीगुआ के नॉर्थ साउंड में शुरू होगा। आकाशवाणी से इस मैच का हिंदी और अंग्रेजी में प्रसारण किया जाएगा। इसे राजधानी, एफएम रेनबो और अतिरिक्त मीटरों के साथ ही प्रसार भारती के यूट्यूब चैनल पर भी सुना जा सकता है।
अब बात मौसम की। मध्य प्रदेश में एक बार फिर से मॉनसून सक्रिय हो गया है। कल से कई जगहों पर बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने आज से बारिश का एक और दौर शुरू होने का अनुमान जताया है। राजधानी भोपाल में कल से रुक रुक कर बारिश हो रही है। पिछले 24 घंटे में शहडोल में 248 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। दमोह में भारी बारिश के चलते जिले की सभी नदियाँ उफान पर हैं। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में एक सिस्टम सक्रिय हुआ है, जिसके चलते अभी बारिश का दौर जारी रहेगा। बीते 24 घंटों के दौरान राज्य के पूर्वी हिस्से में मॉनसून सक्रिय रहा। जबलपुर और सागर संभाग के जिलों में अधिकांश स्थानों पर तथा रीवा और शहडोल संभागों में अनेक स्थानों पर और शेष संभागों में कुछ स्थानों पर वर्षा हुई। आगामी 48 घंटों के दौरान रीवा, सतना, सीधी, पन्ना, कटनी, उमरिया, शहडोल और दमोह जिलों में भारी से भारी वर्षा होने का अनुमान है। इसके अलावा जबलपुर, मंडला, होशंगाबाद, छतरपुर आदि जिलों में कहीं कहीं भारी वर्षा की संभावना है। शेष जिलों में हल्की बूंदाबांदी होने की संभावना है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। छिंदवाड़ा जिले में नब्बे लाख रुपए की राशि से वन विभाग के माध्यम से तीन वन मंडलों में अलग अलग स्थानों पर गौशाला का निर्माण कार्य शुरू किया जा रहा है। दमोह में कल बिजली चोरी के कनेक्शनों की जाँच के लिए तीन दिवसीय विशेष अभियान चलाया गया। अलग अलग क्षेत्रों में विद्युत चोरी समेत अनेक अनियमितताओं के मामले दर्ज किए गए। पन्ना जिले में हीरे का प्रदर्शन किया गया। प्रदर्शनी में अवलोकन और अध्ययन के लिए हीरे के ग्यारह बॉक्स रखे गए थे। इसमें उथली हीरा खदानों से निकले सात हीरे, चौबीस दशमलव तीन दो कैरेट वजन वाले हीरे भी प्रदर्शित किए गए थे। महिला एवं बाल विकास मंत्री इमरती देवी ने ग्वालियर जिले में आंगनवाड़ी केन्द्रों का आकस्मिक निरीक्षण किया। इस दौरान अनियमितता पाए जाने पर घाटी गाँव के एक आंगनवाड़ी केन्द्र की कार्यकर्ता और सहायिका को हटाने के निर्देश दिए गए। उमरिया जिले में खनिज के अवैध परिवहन करते एक हाईवा ट्रक और ट्रैक्टर ट्रॉली जब्त कर मामला कायम किया गया है। और इंदौर स्थित सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के प्रसिद्ध प्रशिक्षण संस्थान केंद्रीय आयुध और युद्ध कौशल विद्यालय में अंतर सीमांत तैराकी प्रतियोगिता और क्रॉस कंट्री प्रतियोगिता का कल शुभारंभ हुआ। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व वित्त और गृह मंत्री पी चिदम्बरम को सीबीआई ने किया गिरफ्तार, आज कोर्ट में किया जाएगा पेश। बैतूल जिले में सामूहिक दुष्कर्म और लूट के चार दोषियों को सुनाई गई उम्र कैद की सजा, दोस्त के साथ घूमने आई छात्रा से किया था दुष्कर्म। भारतीय महिला हॉकी टीम ने अपना शानदार प्रदर्शन रखा जारी, टोक्यो में मेजबान जापान को हराकर ओलंपिक टेस्ट प्रतियोगिता का खिताब जीता। और मध्य प्रदेश में एक बार फिर सक्रिय हुआ मॉनसून, कई स्थानों पर हो रही झमाझम बारिश, कई जिलों में मूसलाधार बारिश की चेतावनी जारी। इस बुलेटिन में इतना ही। आकाशवाणी भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए दोपहर दो बजकर तीस मिनट पर। नमस्कार।